हेलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल ऑनलाइन ट्यूशन हिंदी में दोस्तो आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप किसी भी डॉक्यूमेंट फाइल के डिजिटल सिगनेचर को कैसे वेरिफाई कर सकते हैं उसमें कोई एरर आता है तो उसको कैसे फिक्स करना है तो आप यहां देख सकते हैं मेरे डेस्क टॉप पर पीडिये फॉर्माट में एक डॉक्यूमेंट फाइल रखी है अभी मैं इसको ब्राउजर में ओपन करके दिखा देता हूँ आप देख सकते हैं यहां हमको सिगनेचर नॉट वेरिफाईड और येलो कलर का क्वेश्चन मार्क शो हो रहा है तो इस सिगनेचर को कैसे वेरिफाईड करना है और कैसे इसको ग्रीन टिक में बदलना है तो अब आप ये वीडियो बहुत ध्यान से देखना, स्किप मत करना तो इसके लिए हमारे सिस्टम में एक सौफ्टवेर इंस्टॉल होना चाहिए जिसका नाम है अडोबी आग्रोबैट अगर आपके सिस्टम में ये सौफ्टवेर नहीं है तो आप इसको गूगल से इंस्टॉल कर सकते हैं उसके बाद जो हमारी डॉक्युबंट फाइल है उ अगर हम यहां signature panel पर double click करके signature properties पर click करते हैं और नीचे validate signature पर click करने पर भी हमको signature validity is unknown error देखने को मिल रहा है, तो इसको कैसे fix करना है, अब देखो, इसको सही करने के लिए हमको यहां show signer certificate option पर click करना है, उसके बाद ऐसा dialogue box show होगा, यहां menu bar में आपको trust पर click करना है, अब नीचे add to trusted certificates button पर click करना है, उसके बाद आपको कुछ check box show होगे, इनको आपने tick कर देना है, उसके बाद okay okay click कर देना है, अब आपको signature properties वाले section में नीचे validate signature पर click करना है, जैसे ही आप validate signature पर click करेंगे, तो आपकी file का signature वालेड हो जाएगा और green tick भी show हो जाएगा, तो इस तरह से आप अपने document के digital signature को verified कर सकते हैं, इसके बाद अगर आप इस file को PDF में save करना चाहते हैं, तो उपर print option पर click करें, और printer वाले section में आपको Microsoft print to PDF option select करें, और नीचे print button पर click करें, अब आप अपनी file को किसी भी जगह save कर सकते हैं, अब हम अपनी save की हुई file को browser में open करके देखते हैं, तो अब आप देख सकते हो मेरी file पर signature valid और green tick show हो रहा है, तो दोस्तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो please वीडियो को like जरूर कर देना, अगर आप हमारे चैनल पर नई हैं तो चैनल को subscribe कर लें, क्योंकि ऐसे helpful वीडियो हम आपने चैनल पर डालते रहते हैं, धन्यवाद, thanks for watching,